Hello dosto, stocks spirit channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसे पैनी शेयर्स के बारे में जिन पर लगातार अपर सर्किट और लोअर सर्किट का सिलसिला बरकरार चल रहा है और इन stocks में ऑपरेटर इतनी बुरी तरीके से एक्टिव है कि किसी भी समय आपका पैसा पूरी तरीके से डूब सकता है। आप इसमें पैसा लगाएंगे ज़रूर, मगर आपको निकलने तक का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें लोअर सर्किट और अपर सर्किट का सिलसिला लगातार चलता रहता है। रोज़ लोअर सर्किट, रोज़ अपर सर्किट का दौर चलता है इस stocks में। ज़्यादा बात ना करते हुए आपको सीधे stocks पर लिए चलते हैं। हमारे पहले स्टॉक का नाम है orient green power company limited. आज की डेट में यह स्टॉक 15 रुपये 30 पैसे पर ट्रेड कर रहा है और आज भी इस पर 5% का अपर सर्किट लगा हुआ था। एक दिन के चार्ट में आप देख सकते हैं कि इस पर 5% का अपर सर्किट लगा हुआ है। 1 वीक के चार्ट की बात करें तो 1 वीक के चार्ट में लगभग 10% का रिटर्न ये दे चुका है। 1 मंथ की बात करें तो 1 मंथ के चार्ट में 81% का रिटर्न दे चुका है। आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि किस प्रकार या तो केवल अपर सर्किट और या तो केवल लोअर सर्किट ही चल रहा है। नॉर्मल trading इसमें समझ में ही नहीं आ रही है। 1 ईयर के चार्ट की बात करें तो 1 ईयर के चार्ट में यह स्टॉक 524% का रिटर्न दे चुका है। 5 ईयर की चार्ट की बात करें तो 5 ईयर के चार्ट में यह स्टॉक 65% का रिटर्न दिए है। मैक्सिमम चार्ट की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट में इस स्टॉक ने -65% का रिटर्न दिया है। कंपनी के investment चेकलिस्ट की बात करें तो इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू का अता पता ही नहीं है, इनसफिशियंट डाटा दिखा रहा है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो स्टॉक एफडी से अच्छा रिटर्न भी नहीं देता है। डिविडेंड की बात करें तो स्टॉक डिविडेंड भी नहीं देता है। एंट्री पॉइंट की बात करें तो स्टॉक ओवरबॉट जोन में है। और रेड फ्लैग की बात करें तो इस स्टॉक में रेड फ्लैग नहीं है। कंपनी के की मैट्रिसेस के बारे में बात करें तो इसका पी रेशियो -19.05 है, जबकि इसका सेक्टर पी 26.44 है। आप देख सकते हैं कि इस कंपनी में कोई भी पैसा लगाने को तैयार नहीं है। इस कंपनी का पी रेशियो माइनस में चल रहा है। अगर इसके पीबी रेशियो की बात करें तो इसका पीबी रेशियो 2.46 है, जबकि इसका सेक्टर पीबी 2.93 है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो यह स्टॉक डिविडेंड नहीं देता है, जबकि इसके सेक्टर डिविडेंड यील्ड 1.48% की है। फॉरकास्ट एंड रेटिंग की बात करें तो कोई भी एनालिसिस्ट इसको किसी भी प्रकार की रेटिंग प्रोवाइड नहीं करता है। इसके फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो कंपनी में लगातार लॉस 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 ही देखने को मिल रहा है। 2021 में इसके वैल्यू में भी गिरावट देखने को मिल रही है और 57.55 करोड़ रुपए के लॉस में है ये स्टॉक। इसके फाइनेंशियल के बारे में बात करें तो इसके टोटल रेवेन्यू में भी गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले साल 2020 में 388 करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि अब 2021 में 2071 करोड़ का रह गया है।
इसके एबिटा की बात करें तो 2020 में इसका एबिटा 264 था, जबकि 2021 में 172 बचा है। इसके प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो पिछले साल 19.88 था, जबकि इस साल माइनस में जाके 57 पर बंद हुआ है। इसकी नेट इनकम की बात करें तो पिछले साल 23 करोड़ रुपए की नेट इनकम थी, जो इस साल माइनस में बदल गई है। इस साल इसकी नेट इनकम 57 करोड़ रुपए माइनस में है। इसके अर्निंग पर शेयर की बात करें तो पिछले साल तक इसका अर्निंग पर शेयर 0.31 था, जो कि माइनस में जाके 0.77 हो चुका है। इसके पे आउट रेशियो की बात करें तो किसी प्रकार का कोई पे आउट रेशियो इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। इसके करंट असेट्स की बात करें तो पिछले साल 2020 में 215 करोड़ रुपए का करंट एसेट था, जो कि इस साल घटकर 182 करोड़ का रह गया है। इसके नॉन करंट असेट्स की बात करें तो पिछले साल 2020 में 1871 करोड़ का था, जो कि इस साल घटकर 1711 करोड़ का रह गया है। इसके टोटल एसेट्स की बात करें तो पिछले साल 2020 में 2087 करोड़ का था, जो कि इस साल घटकर 1894 करोड़ बचा है। इसके करंट लाइबिलिटीज़ के बारे में बात करें तो पिछले साल 2020 में 245 करोड़ रुपए की करंट लाइबिलिटीज़ थी, जो कि इस साल 2021 में 267 करोड़ की हो चुकी हैं, मतलब इनका कर्ज भी बढ़ चुका है। नॉन करंट लाइबिलिटीज़ की बात करें तो पिछले साल 2020 में 1339 करोड़ की थी, जो इस साल 2021 में 1180 करोड़ की हो चुकी हैं। टोटल लाइबिलिटीज़ की बात करें तो पिछले साल 2020 में 1585 करोड़ की करंट टोटल लाइबिलिटीज़ थी, जो कि इस साल 1448 करोड़ की बची हैं। इस स्टॉक की टोटल इक्विटी की बात करें तो पिछले साल 2020 में टोटल इक्विटी 501 थी, जबकि 2021 में 446 बची है। इसके टोटल लाइबिलिटीज़ और शेयर होल्डर्स की इक्विटी की बात करें तो पिछले साल 2020 में 2087.45 था, जबकि 2021 में 1894 बचा है। टोटल कॉमन शेयर आउटस्टैंडिंग की बात करें तो इस पर कोई भी चेंजेस पिछले 4 क्वार्टर से नहीं दिखाई दे रहा है। कंपनी के कैश फ्लो स्टेटमेंट की बात करें तो नेट चेंज इन कैश की बात करें तो -1.26 था फाइनेंशियल ईयर 2020 में, जो कि बढ़कर 5.36 हो चुका है। यहाँ पर कंपनी में मजबूती दिखाई दे रही है। चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल की बात करें तो पिछले साल -16.93 था, जो कि इस साल फाइनेंशियल ईयर 2021 में 4.19 है। इस पर भी थोड़ी सी मजबूती दिखाई दे रही है। कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो 0.21 था, पिछले साल 2020 में, और 2021 में 0.05 है। यहाँ पर खर्चों में कमी दिखाई दे रही है। फाइनल फ्री कैश फ्लो की बात करें तो पिछले साल कंपनी के पास 265 करोड़ रुपए का कैश था, जबकि अब इस साल 2020 में 186 करोड़ रुपए का बचा है। मतलब इसके फ्री कैश फ्लो में भी गिरावट देखने को मिल रही है। कंपनी की शेयर होल्डिंग हिस्ट्री के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग्स 48.73 ही बनी हुई है पिछले 5 क्वार्टर्स से। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग्स के बारे में बात करें तो म्यूचुअल फंड की किसी प्रकार की कोई भी होल्डिंग्स इस शेयर में नहीं है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन की बात करें तो मार्च क्वार्टर तक तो फॉरेन इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 1.60 थी, जबकि जून और सितंबर के क्वार्टर में उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग को पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया है। आज की डेट में फॉरेन इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 0 है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की शेयर होल्डिंग की बात करें तो पिछले 2 क्वार्टर में अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने अपनी शेयर होल्डिंग को थोड़ा बढ़ाया है। रिटेलर्स एंड अदर्स की बात करें तो रिटेलर्स एंड अदर्स की शेयर होल्डिंग 45.17% है। अब चलते हैं अपने दूसरे स्टॉक की तरफ। तो हमारे दूसरे स्टॉक का नाम है टाटा टेली सर्विस महाराष्ट्र लिमिटेड। इसको ttml के नाम से भी जानते हैं। इस स्टॉक पर भी आप देख सकते हैं वन डे के चार्ट में इस पर 5% का अपर सर्किट लगा हुआ है। वन वीक के चार्ट की बात करें तो वन वीक के चार्ट में इसमें 22.56% की गिरावट दिखाई दे रही है। वन मंथ के चार्ट की बात करें तो इसमें 58.01% की ग्रोथ दिखाई दे रही है। आप इसके चार्ट का पैटर्न जरूर देखिए एक बार कि किस हिसाब से इसमें केवल अपर सर्किट या केवल लोअर सर्किट लग रहा है। 1 ईयर के चार्ट की बात करें तो यह स्टॉक 2028% का रिटर्न दे चुका है। 5 ईयर के चार्ट की बात करें तो 5 ईयर के चार्ट पर यह स्टॉक 2665% का रिटर्न दे चुका है। मैक्सिमम चार्ट की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट में यह स्टॉक 1510% की रिटर्न दे चुका है। इसके investment चेकलिस्ट की बात करें तो इधर भी वही चीज़ देखने को मिल रही है। इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू का कुछ अता पता नहीं है। रिटर्न वेस FD के लिए भी इनसफिशियंट डाटा है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं है। एंट्री पॉइंट ज़रूर इसका अच्छा है क्योंकि स्टॉक ओवरबॉट जोन में नहीं है। मगर दूसरा खतरा इस स्टॉक में बना हुआ है वो है रेड फ्लैग का, क्योंकि स्टॉक ASM list में है। इसके की मैट्रिसेस की बात करें तो यहाँ पर भी इसका P ratio -15 है, जबकि इसके सेक्टर का PE -23 है। इसके PB ratio की बात करें तो इसका PB ratio -1.80 है, जबकि इसका सेक्टर PB 10.67 है। इसके डिविडेंड यील्ड की बात करें तो ये स्टॉक डिविडेंड देता नहीं है, जबकि इसका सेक्टर डिविडेंड 0.55% है। फॉरकास्ट और रेटिंग की बात करें तो फॉरकास्ट और रेटिंग में कोई भी एनालिसिस किसी भी प्रकार की रेटिंग इस शेयर को प्रोवाइड नहीं करता है। इसके फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो इसके फाइनेंशियल ट्रेंड पे आप देख सकते हैं कि इस स्टॉक में लगातार लॉस पे लॉस होता चला जा रहा है। इसके रेवेन्यू में भी गिरावट देखने को मिल रही है और प्रॉफिट नाम की तो कोई चीज़ दिखाई ही नहीं दे रही है इसमें।
इसका रेवेन्यू 1.07 थाउजेंड करोड़ का है और इसका लॉस 2000 करोड़ का है फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए। इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो टोटल प्रमोटर शेयर होल्डिंग 74.36% है। म्यूचुअल फंड की शेयर होल्डिंग 0% है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग भी 0% है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग के बारे में बात करें तो पिछले क्वार्टर में फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने अपनी शेयर होल्डिंग को मजबूत किया है। जून के क्वार्टर में जो शेयर होल्डिंग 0.01% थी वह सितंबर के क्वार्टर में 0.16% हो चुकी है। रिटेलर्स एंड अदर्स की बात करें तो रिटेलर्स एंड अदर्स भी पिछले 3 क्वार्टर से लगातार कांस्टेंट बने हुए हैं, जो कि 25.48% है। दोस्तों, आप चार्ट देखकर तो समझ ही गए होंगे कि किस प्रकार से अपर सर्किट और लोअर सर्किट का गंदा खेल इस स्टॉक में चल रहा है। तो कृपया करें आप इन stocks से दूरी बनाकर रखें, जिससे कि आपका पैसा सेफ रहे। अगर आपको हमारा प्रयास, हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।